Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. So आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत ही सारे DIY शेयर करूंगी और बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से वो बनेंगे। मैं हमेशा वेस्ट मटेरियल से ही DIYs लेके आती हूँ और आज की वीडियो में काफ़ी वॉल डेकोर्स भी होने वाले हैं, कुछ अदर होम डेकोर्स भी होने वाले हैं, तो ज़रूर से वीडियो को एंड तक देखना। और आज का कौन सा DIY आप लोगों को बेस्ट लगता है वो भी कमेंट में ज़रूर बता देना और नेक्स्ट वीडियो मैं किस टॉपिक से रिलेटेड लेके आऊँ तो ये भी मुझे ज़रूर से बता देना। तो चलो आज की वीडियो को बिना डिले के फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
सो, चलते हैं आज के फर्स्ट DIY पर। उसके लिए मैंने ये प्लास्टिक की प्लेट्स का यूज़ किया है और उन पे मैंने तीनों पे एक कलर अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे मिरर लगाऊंगी और मैंने वॉल पुट्टी की कॉन बनाई है जो कि घर पे ही, और उसी से मैं इसे थोड़ा थोड़ा डेकोरेट करूँगी। इसमें फ्लावर्स के डिज़ाइन वगैरह यहाँ पे पुट करूँगी। आप चाहो तो कोई और डिज़ाइन भी यहाँ पे बना सकते हो, पर ये इतना सुंदर wall hanging बनाया ना, आप लास्ट में फाइनल रिजल्ट ज़रूर से देखना। उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पे सेंटर में कुछ मिरर्स लगा दिए हैं। आप चाहो जैसे इसे डेकोरेट कर सकते हो, बहुत ही प्यारा लगने वाला है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना। सो, कुछ इस टाइप से यहाँ पे डिज़ाइन बनाने के बाद मैं एक पे आपको डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी, बाकी दो प्लेट्स को मैं एज it is यहाँ पे बना लूँगी, क्रिएट कर लूँगी। उसके बाद बॉर्डर्स पे भी मैंने कुछ इस तरीके से पैटर्न बनाए हैं और इन पैटर्न के अंदर ही मैं इसमें मिरर्स लगाने वाली हूँ। सो, बहुत ही सुंदर सा DIY है, आप लोग ज़रूर से कमेंट में बता देना कि आपको ये कैसा लगा है। और शॉर्ट्स वीडियोस मेरे चैनल पे डेली आती है तो उनको भी ज़रूर से चेकआउट कर लेना। एंड ये रहा इसका फाइनल रिजल्ट, कैसा लगा है ज़रूर से बता देना। सो, अब चलते हैं हमारे सेकंड DIY पर।
नेक्स्ट DIY शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ। मेरे चैनल पे एक सीरीज़ स्टार्ट हो चुकी है जिसका नाम है hundred days hundred DIY challenge. So रोज़ एक वीडियो मैं लाती हूँ शाम पाँच बजे, तो आप उसे बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। बहुत ही सुंदर सुंदर से मैं आइडियाज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, सो ज़रूर से ट्राई करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलो आगे DIY start करते हैं।
तो सेकंड DIY के लिए मैंने यहाँ पे इस मिठाई के खाली डिब्बे का यूज़ किया है और कुछ आइसक्रीम स्टिक्स का यहाँ पे यूज़ किया है। और इस इन आइसक्रीम स्टिक्स को मैंने नीचे की साइड से कट कर लिया था और उसके बाद मैं वन बाय वन इस कंप्लीट बॉक्स के ऊपर इन्हें पेस्ट कर लूँगी, जिससे बहुत सुंदर लगेगा। और इससे हम एक ट्रे बनाने वाले हैं जो कि ठेले वाली ट्रे होगी। और उसके बाद मैंने इसके अंदर जो है कलर कर लिया है, रेड कलर, आप कोई और भी कलर यहाँ पे कर सकते हो। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है इन बैंगल्स का और इन बैम्बो स्टिक्स का यूज़ किया है मैंने। अब मैं क्या करूँगी, इनके साइज़ की इन स्टिक्स को कट करके इसके अंदर की साइड हमें पेस्ट कर देना है। यहाँ पे हमें एक टायर का डिज़ाइन क्रिएट क्रिएट करना है।
ये देखिए, कुछ इस तरीके से कट करके हमें पहले मेज़रमेंट ले लेना है, उसके बाद कट करके यहाँ पे इन्हें पेस्ट कर देना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है और चार टायर्स मैंने यहाँ पे रेडी कर लिए हैं। अब इनको हम जो हमने ये बनाया था डिब्बे से, उसके नीचे की साइड ग्लू गन की हेल्प से कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्टिक कर देना है। उसके बाद मैंने इनके टायर्स के ऊपर ब्लैक कलर अप्लाई कर लिया था एंड कुछ इसे डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पे वूल का यूज़ करूँगी और कुछ मेरे पास आर्टिफिशियल फ्लावर्स वगैरह है तो उनको भी मैं यहाँ पे लगा दूँगी। ये देखिए, और आप कुछ और भी अगर इसमें डेकोरेशन का पार्ट ऐड करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा प्यारा है ये वाला DIY भी, तो देखते हैं इसका फाइनल रिज़ल्ट कैसा आया है। सो ये देखो इसका फाइनल रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। ये सेंटर टेबल पे अगर हम रखेंगे तो बहुत प्यारा लगेगा। तो चलो चलते हैं थर्ड DIY पर। उसके लिए मैंने यहाँ पे फ़ोन के जो कवर्स होते हैं उनका यूज़ किया है एंड उनके ऊपर मैंने दोनों पे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स कर लिए, येलो एंड मैंने यहाँ पे पिंक दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ पे यूज़ किया है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था ये वाला DIY भी। सो, आप ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं डिफरेंट डिफरेंट DIYs अपने चैनल पे लाती रहती हूँ। सो सब्सक्राइब कर लेना। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ फ्लावर्स के डिज़ाइंस क्रिएट कर दिए हैं। अब उसके बाद मैंने साइड्स में इन बॉक्स के होल कर लिया है और होल करने के बाद हम एक रस्सी लेंगे और उसकी हेल्प से एक हैंगिंग शेल्फ इस जैसा इसे क्रिएट कर लेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने दोनों बॉक्स में होल कर लिया है। अब लेना है हमें रस्सी और अंदर की साइड देखिए नोट लगा करके और दोनों को अच्छे से यहाँ पे अरेंज करके इक्वल डिस्टेंस पे हमें यहाँ पे रस्सी से इन्हें बांध लेना है। तो बहुत ही सुंदर सा DIY है, प्लीज़ कमेंट में बताना कैसा लगा है आप लोगों को। तो चलो देख लेते हैं इसका फाइनल रिजल्ट। सो ये देखिए बहुत ही सुंदर से हैंगिंग शेल्फ बन के रेडी हुई है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब फॉलो किए बिना मत जाना।